जैन समाज ने दिखाई ताकत तो हिल गई मोधी सरकार की जड़े दिल्ली से लेकर मुंबई तक मचा तूफान भाजपा को आखबन करके सपोर्ट कर रहा था जैन समाज लेकिन मोधी सरकार ऐसा करेगी जैनियों ने कभी सोचा नहीं था संसत से लेकर राश्चपती भवन तक पहुँची आवाज लेकिन मोधी फिर भी मौन धरम की सियासत करने वाले नेताब कहां गए देखिए क्या है पूरा विवाल काशी और अहुद्या के नाम पर बोट मांगने वाले सम्मिज सिखर के नाम पर चुप क्यों कौन देगा जवाब देश का सबसे शांतिप्रिय, सिक्षित और देश के विकास में बखूबी अपनी भागिदारी निभाने वाला जैन समाज आज सड़कों पर उतराया पिछले दिनों कुछ विरोध प्रदर्शन से सायद केंद्र की मोधी सरकार की निन नहीं तूट पाई थी इसलिए आज दिल्ली से लेकर मुंबई तक और संसत से लेकर राश्चपती भवन तक आवाज गूजूठी जैन समाज के साथ विश्व हिंदू परिसत से लेकर असद उद्धी नौवे सी भी आखड़े हुए जारकंड सरकार भी बैक फूट पर आते दिख रही है लेकिन मोधी सरकार अभी भी पता नहीं किस इंतजार में बैठी है जैन तीर्द सिस्थल स्री सम्मेज सिखर जी को परेटन सिस्थन में बदलने का फैसला बापस लेने की मांग को लेकर दिल्ली में सबसे बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ दिल्ली में जैन समाच के हजारों लाखों लोग प्रगती मैदान पर इखटे हुए और इंडिया गेट की ओर कूच कर गए जारकंड और केंदर सरकार के फैसले के खिलाब राष्टरपती भवन पहुचकर ग्यापन भी दिया देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में भी लोग विरोध प्रदर्शन करते न जराई महराष्ट सरकार में मंत्री MP लोडा ने जैन समाच की मागों का समर्थन किया और बताया कि आज 5 लाग लोग मुंबई की सड़कों पर उतरे हैं केंदर सरकार और जारकंड सरकार को तुरन्त समाधान करना चाहिए ने भी जैन समाच का समर्थन कर दिया उन्होंने ट्वीट करके लिखा हम जैन समदाई की लोगों का समर्थन करते हैं सरकार को इस फैसले को रद्ध करना चाहिए इस से पहले विश्व हिंदू परिसत की ओर से भी जैन समाज का समर्थन किया गया भी एच्पिय जारकन सरकार से पार्शुनात सम्मेज सिखर जी की मर्यादा, पवित्रता और अनुशासन के मताबिक तीन सूत्रिय मांगों पर शीग्र, सक्त और सीधा हस्तच्यप करने और उसके लिए समुचित उपाय करने का अग्रह किया है आईए आपको समझाते हैं कि आखिर ये पूरा विवात क्यों उठ खड़ा हुआ है और इसके पीछे सरकार की मंसा पर सबाल क्यों उठ रहे हैं जारकंड के गेड़ी जिले में इससे पारसनाथ हिल जिसे सम्मेज सिखर जी कहा जाता है जैन समदाय का सबसे बड़ा तीर्तिस्तल है जैन समाज पारसनाथ हिल्स में धार्मिक परिटन को बड़ावा देने के राज्य सरकार के कदम का विरोध कर रहे हैं सम्मिद सिखर जी को लेकर देश भर में हो रहे विरोध प्रतरशनों की जड़, हाल ही में केंदर और जारकन सरकार की ओर से जारी किया गया एक नोटिस है। इसमें सम्मिद सिखर को परेटर इस्थल बनाने की बात कही गई है। जैन समाच के लोगों ने सरकारों की ओर से जारी नोटिस को अपनी धार्मिक भावनाव पर कुठारा घात बताते हुए इसके विरोध में मूर्चा खोल दिया है। जैन धरम के लोग कह रहे हैं कि इसे परेटन शेत अगर बनाये जाता है तो परेटकों के आने की वज़े से यहां मास और शराब का सेबन भी किया जाएगा। अहिंसक जैन समाच के लिए अपने पवित्र तीर्थिस्तल पर ऐसे कारे असहनी है। सरकार की ओर से जारी की गई अधिसूचना में मचली और मुर्गी पालन के लिए भी अनमती दे दी गई है। चोटे उद्ध्योगों को बड़ावा देने की बात कही गई है। मोधी सरकार पर सबाल उठाने वाले कहते हैं कि धरम की नाम पर ये सरकार कई दावे करती हैं। लेकिन खुद दार्मिक शेत्रों की पवित्रता नष्ट करने पर उतारू है। अयोध्या और काशी के नाम पर वोट मांगने वाले अब सम्मेश शिखर के नाम पर चुप क्यों है भाजपा के ही कई सांसर और विधायक जैन समाच की मांग को जायश ठहरा चुके हैं लेकिन सरकार का कोई मंत्री कुछ भी बोलने को फिलाल तैयार नहीं देख रहा है